जैहिन सात्यों वल्कम आप सभी का स्वागत है और आज हम लोग बात करने वाले हैं दो एहन मुद्दों के उपर जैसे कि आप लोग जान रहे हैं पी एनस्ती काउंसलिंग सेकेंड राउंड के लिए और गैस एनम वाले काउंसलिंग के लिए ठीक है एनम जो आपकी भरती आदनी है और इसमें दो साल पूर्ण हो चुके है और गैस यह तो बता दू मैं दोनों काउंसलिंग में दो साल पूर्ण हो चुके है तो गैस आपको यह जानना बहुत जरूरी है कि हमारी सरकार क्या है निकम्मी हो चुकी है एजूकेशन पर कोई भी ध्यान नहीं दे रही है गाइस यह जो एक्जाम आपने दिया था यह गोई इस वेकेंसी जो है गाइस कौन सी थी जॉब वाली वेकेंसी नहीं है ठीक है यह जो आपने भरती करवाया है ठीक है जो आपका PNST प्री नर्सिंग सेलेक्शन टेस्ट और गई ANM ठीक है यह है दोनों एक्जाम में आपको कोर्स करवाने वाली एक्जाम है इसमें भी आप लोगोंने दो साल लगा दिया इस भरती को जो है पूर्ण करने के लिए और आज भी इनके बारे में कोई भी अपडेट प्रुआइड नहीं है तो गैस मैं यही निवेदयन करता हूँ आप सभी सात्यों से सभी विद्यार्तियों से कि जितना भी समाधान इस्टेडी को फॉलो कर रहा है और समाधान इस्टेडी की अपडेट देखता होगा वीडियो को शेर करना है इस वीडियो सरकार तक पहुचना है ताकि जो है गाइस यह बाते उन तक हमारी पहुच सके गैस यही होगा गाइस कि जैसे कि फ्रंट पेज पर आप लोग देखी रहे होंगे कि मैंने क्या लिखा है तो गैस वीडियो में यही लिखा है मैंने कि वह हकीकत है इससे क्या हो सकता है इससे यही हो सकते कि मेरा चैनल नरियन आपका PNST नर्सिंग सेलेक्शन वालों का 2021 का भी फॉर्म ने निकाला है और गैस जो है A&M की 2020 के भरती भी अभी तक नहीं किया और कोई ऐसी नहीं कि इन्होंने भरती नहीं किया है गैस कोई अपडेट भी नहीं दिया है मैं डारेक्ट यहाँ पर DHS के ओफिसल वेबसाइट पर हूँ डेली आपके लिए अपडेट पूरार करता हूँ मेरे डेली लाइव क्लासेस में गाइस बच्चों के कमेंट्स आते हैं ओफलाइन वीडियो जब भी डालता हूँ कोई कमेंट्स आता है कि सर काउंसलिंग कब होगी क्या बताए हम उन्हें क्या बताएंगे आप ही जरा बताएज कि हम आपको क्या अपडेट देंगे कोई भी अपडेट नहीं दे रही है सिख्छा मंतरी ध्यान ने दे रहा है आपका जो मेडिकल वाले अफसर बैटे वो भी कोई ध्यान नी दे रहे सरकाम पूरी निकम्मी हो चुकी है पैसा लेने का काम कर रही है सेकेंड राउंड की जो है इन्होंने काउंसिलिंग करवा दी है सेकेंड राउंड की काउंसिलिंग पहले रेजेक्ट करवाया फिर काउंसिलिंग करवाया सबी से 3300 रुपे ले लिया है और जो है बैट के जो है सरकार बैट चुकी है कोई भी प्रोसेस नहीं दे रही है 38 तरीकों अलोटमेंट लेटर आने वाला था आज तक अलोटमेंट लेटर की कोई भी जानकरी इनके द्वारा नहीं दी गई है तो सरकार क्या हो चुकी है इसके पर टूट चुकी है पूरी निकम ही हो चुकी है अब जो है गाईस आप सभी को ही क्या होगा एक जूट होना पड़ेगा और इनके खिलाप आवाज उठाना पड़ेगा काफी जो है यूटूबर्स है जो गईस कम ही वीडियो बनाते है बड़ जो है MP के बारे में भी थड़ा सोचिए नर्सिंग फिल्ड को हमें आगे बढ़ाना है और इसके लिए आप लोग एक एक वीडियो जरूर से बनाइए गईस ताकि इनको समझ में तो आये एडुलिस्ट कि क्या हो रहा है इसमें क्या हो रहा है कब बच्चे इसमें एड्मिशन करवाएंगे कब इनका सेलेक्षन होगा यह सारा का सारा मामला जो है काफी दिनों से पड़ा हुआ है यहाँ पर कोई भी अपडेट साइट पर नहीं डल रही है यह तो नोटीस टो डाल देते एटलिस्ट की क्या प्रोसेस हो रही है गाईस इनके दौरा तो नोटीस भी जारी नहीं किया जा रहा है इन्होंने डेट भी इनके दौरा जो है रिजेक्ट कर दी गई है कोई भी अपडेट नहीं दे रहे यह सरकार क्या हो चुकि यह निकम्मी है तो मैं आप सबी से यही निवेदेंग करूँगा गाईस कि आप लोग वीडियो को शेर करें यह वीडियो गाईस उन तक पहुचाए जो गाईस इ यही होगा कि चैनल सीज हो जाएगा बस यही होगा कुछ दिनों के लिए बंद रहेगा बट मैं आपको दूसरे माद्यम से भी वीडियो प्रवाइट करूँगा बट मैं आपके साथ ही रहूँगा तो वीडियो को शेर करना है क्योंकि इसे जब तक आप लोग शेर नहीं क पुरा शेडूल चाहिए हमें कि कब जो होगी कांसलिंग पूरा जो है मैं नूटीश चाहिए जैसे कि आप लोगों ने देखा है इसके पहले बच्चो आकरोस में आ गये थे रेले वाले बच्चों ने आकरोस में आकर जो भी किया था बट उसके लिए सरकार को उसके सामने जुकना पड़ा था तो हम भी जो है उसके सामने डिमान रखे हैं आपके सामने फ्रेंट पेज पर दिख रहा है PNST सेकेंड राउंड का अटमेंटर जारी करें A&M की काउंसिलिंग दो साल तक कोई भी अपडेट नहीं दी गए उसकी भी प्रोसेस करवाईए तब ही जो है हम लोग जो है अब जो है इसके बारे में हमें कुछ तो कुछ करना ही पड़ेगा तो आप सभी साथ होंगे तो लाइक की करना है गाईस और मुझे comment box में बताना है कि अब जो है हमें चुप नहीं रहना है तो मिलते गैस हम लोग नेस्ट अपडेट का वेट करते है आज वेट करते है कल वेट करते है अगर इनके दौरा कुछ नहीं किया गया है तो फिर हम लोग जो है इसके खिलाब जरूर आज उटाएंगे तो देखे गाइस जैहिन नमस्ते अपना ख्याल रखेगा और पेसेंस बना के रखेगा जो है प्रोसेस को जल्दी से जल्दी हम लोग करवाएंगे